Hello friends, today we will doing class first English chapter one A Happy Child means एक खुश बच्चा। तो चलिए पोएम स्टार्ट करते हैं। My house is red a little house. मेरा एक छोटा सा घर है जो लाल रंग का है। आपको पिक्चर में शो भी हो रहा है, ये देखिए इसका एक छोटा सा घर है इस चाइल्ड का जो लाल रंग का है। A happy child am I, और मैं एक खुश बच्चा हूँ। I life laugh and play the whole day long. मैं दिन भर हंसता रहता हूँ और खेलता हूँ। I hardly ever cry, और मैं बहुत मुश्किल से रोता हूँ। I have a tree a green green tree. मेरे पास एक पेड़ है जो हरा भरा है। To shade me from the sun, और मुझे वो छाया देता है सूरज की धूप से बचाता है। And under it I often sit when all my play is done, और जब मैं खेल खेल कर थक जाती हूँ तो इसके नीचे बैठ जाती हूँ। अब हम लोग न्यू वर्ड्स को देख लेते हैं। यहाँ पे है C R Y cry, cry means रोना। D A Y day, day means दिन। R E D red, red means लाल। ये देखिए रेड कलर है ना, R E D red, red means Lal. S U N sun, sun means सूरज। और आगे आगे करते हैं। Let's read. The sun shine in the sky, जो ये सूरज है वो आकाश में चमकता है। I have a red pen, मेरे पास एक लाल कलम है। Read and match the words with the picture, draw a line. एक मैच करिए जो आपको ड्राइंग शो हो रहा है। तो चलिए मैच करते हैं। I am a boy, मैं एक लड़का हूँ। और ये देखिए आपको यहाँ पर भी शो हो रहा है बॉय, और यहाँ पर भी दिया हुआ है एक बॉय। तो हम इन दोनों को मैच कर देंगे, बी ओ वाई बॉय। और I am a girl, मैं एक लड़की हूँ, तो गर्ल को इससे गर्ल से मैच कर देंगे। ओके ठीक है, जैसे कि ऐसे करेंगे, B O Y boy, G I R L girl. अब आगे करते हैं हम लोग स्टूडेंट्स। फन विथ कलर, अब रंगों से मजे करें। Fill in the blanks with the right colour, सही फिल इन द ब्लैंक्स मतलब ये जो बॉक्सेस दिख रही हैं आपको, इनमें हमें कलर फिल करना है, जो हमारे कलर फिल करना है। तो चलिए कलर फिल करते हैं हम लोग। What is the colour of the happy child, हमने पोएम में पढ़ा था, वो जो एक छोटी बच्ची थी उसका, उसके हाउस का कलर था रेड, तो हम यहाँ पर भर देंगे, रेड कर देंगे।
यहाँ पर हम लोग रेड कर देंगे। अब what is the colour of your house, आपके घर का कलर क्या है? मेरे घर का कलर तो पर्पल है, इसलिए मैं यहाँ पे पर्पल कर देता हूँ। और आपको पूरे अच्छे से इस बॉक्स को फिल करना है। आपके कलर, घर का कलर क्या है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। What is the colour of the tree, पेड़ का कलर क्या है? तो पेड़ का कलर होता है ग्रीन। आप इस बॉक्स को अच्छे से फिल करना। What is the colour of the sun, means सूरज का रंग कैसा होता है? हमने अभी ऊपर देखा था सूरज पीला होता है, ठीक है। अब लेट्स टॉक करते हैं। Is there a tree growing near your home, क्या आपके घर के आसपास ट्री है? मेरे घर के आसपास तो ट्री है, इसलिए मैं लिख देता हूँ yes, Y E S, yes. अब देखते हैं next question, tell us about the tree. आप उस पेड़ के बारे में बताइए। It is big और is it big और स्मॉल, वह बड़ा है या छोटा है? मेरे घर के पास जो ट्री है वो तो बिग है, B I G, big, big means बड़ा होता है। मेरे घर के पास जो ट्री है वो तो बिग है। आपके घर के पास कौन से कलर का ट्री है मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब देखते हैं आपके घर के, अब देखते हैं do you like the tree, क्या आपको पेड़ पौधे पसंद हैं? What is the name of the tree. अब मैं जहाँ पे रहता हूँ वहाँ पर एक है नीम का पेड़, जो नीम का पेड़ तो आप सभी को पता है, पेड़ तो ग्रीन कलर का ही होता है वैसे भी। और मेरे घर के पास भी नीम का पेड़ है जो ग्रीन कलर का है, तो मैं लिख देता हूँ N double E M, N double E M, neem. अब देखते हैं लेट्स शेयर. तो लेट्स शेयर में क्या है? There are many kinds of houses, यहाँ पर बहुत सारे घर बने हैं। Circle the ones you have seen, आपने कौन कौन से कलर, कौन कौन से घर देखे हैं उसमें सर्कल कीजिए। मैंने, मैं तो फ्लैट में रहता हूँ और ऑब्जर्वली मैंने फ्लैट तो देखा ही होगा, तो मैंने फ्लैट पे सर्कल कर दिया। और मैंने हट भी देखा, जब मैं गांव में रहता था तब गांव में हट बना रहता था जो बांस, बांस से बना होता है और झाड़ियों से बना होता है। और ये मैंने बंगलो भी देखा है बड़े-बड़े शहरों में, जहाँ पर अभी आप जैसे रह रहे होंगे दिल्ली में, मुंबई में, वहाँ पर भी होता होगा बंगलो। मैंने इग्लू कभी नहीं देखा जो बर्फ़ से बना घर रहता है। आप लोग भी वही उसी पे सर्कल कीजिएगा जि, जिसको घर को आपने देखा है।
Let's draw. चलिए अब ड्रॉ करते हैं। Draw your house here here and talk about it. अब आप ड्रॉ करिए हाउस और उसके बारे में बातें कीजिए। तो मैं, मेरे, मैं भी एक छोटा सा घर ड्रॉ करता हूँ और आप भी अपनी बुक में ड्रॉ कीजिए और कॉपी में भी ड्रॉ कीजिए। तो चलिए आगे करते हैं। How do you feel, आप कैसा महसूस करते हैं? ड्रॉ एंड से, खींचिए और बताइए। चलिए, when you get a new dress, जब आपको एक न्यू ड्रेस मिलती है यानी नए कपड़े आपके मम्मी पापा ला के देते हैं तो आपको कैसा फील होता है? तो मुझे तो हैप्पी फील होता है। तो मैं यहाँ पे हैप्पी वाला फेस बना देता हूँ क्योंकि यहाँ पे स्पेस थोड़ा कम है इसीलिए, ठीक है। When you get hurt, और जब आपको चोट लग जाती है तो आप उदास हो जाते हो, तो आपको सैड फील होता है। तो हम यहाँ पे सैड वाला फेस भी बनाएंगे। आपको इन लाइंस को ड्रॉ करके बनाना है। मेरे लिए स्पेस कम हो रहा था इसीलिए मैंने बड़ा बनाया, ठीक है। When you share your things, जब आप अपनी चीज़ें दूसरों को शेयर करते हैं, मैं तो अपनी चीज़ें दूसरों को शेयर करता हूँ तो मुझे हैप्पी फील होता है और यहाँ पे मैं हैप्पी वाला फेस बनाता हूँ। तो चलिए आप भी यहाँ पे हैप्पी वाला फेस बनाइएगा और H A double P Y, happy means खुश, और यहाँ पे उसे लिखना भी है। When you are ill, जब आप बीमार हो जाते हो तो आपको कैसा फील होता है? मुझे तो उदास फील होता है इसीलिए मैं सैड हो जाता हूँ। और आपको कैसा फील होता है जैसा कमेंट में मुझे ज़रूर बताना। Draw lines from the houses to the people who live in your house. अब आप लाइन, लाइन ड्रॉ कीजिए जो भी आपके घर में रहते हैं। मेरे घर में तो टोटल सिक्स लोग रहते हैं। मैं, माय ब्रदर, my sister, आप सभी को ऐसे ही मैच करना है इस ड्राइंग से। और मेरे फादर भी रहते हैं, मेरे ग्रैंड मदर और मेरे ग्रैंड फादर मीन्स मेरे दादा और मेरे दादी जी भी मेरे साथ ही रहते हैं, इसीलिए मैंने किया है। अब आगे देख लेते हैं। Trace the number, trace the number on the dotted lines. अब ये डॉटेड लाइन जो है one two three four five six, तो इसे हमें ट्रेस करना है। तो चलिए करते हैं। One two three four five six. यहाँ पे जगह कम थी इसलिए मेरा थोड़ा बड़ा हो गया, आप छोटा-छोटा ही बनाइएगा।
How many peoples live in your house? आपके घर में कितने लोग रहते हैं? मेरे घर में तो टोटल सिक्स सिक्स लोग रहते हैं, तो मैं सिक्स पीपल पे लगा देता हूँ। यहाँ पे मैं सिक्स लेता लिख देता हूँ, right here six people live in my house. मेरे घर में छः लोग रहते हैं। आपके घर में कितने लोग रहते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब सिंग मीन्स गान मीन्स गाना। अब यहाँ पे एक छोटा सा सिंग है। Jack in the box sit so still, won't you call out, yes I will. जो जैक होता है वो एक बॉक्स लेकर बैठा रहता है, तो उसके फ्रेंड्स उसे बाहर बुलाते हैं, तो कहता है यस I will, मैं आ रहा हूँ। ज्वाइन द डॉटेड लाइन. अब हमें डॉटेड लाइन को ज्वाइंट करना है, मीन्स जोड़ना है। तो चलिए लिखते हैं। हमें यहाँ पे ऐसे करना है, फिर से ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, और फिर हमें यहाँ पे बनाना है बी। हमने बी बना दिया। अब आ गई सी की बारी। ऐसे ऐसे, सी। यहाँ पे हमने ओ बना दिया। Look in the mirror, what do you see? आप अपने आईने में देखिए आपको क्या दिखता है। Draw your face in the circle. आपको ये जो सर्कल शो हो रहा है, ये जो बड़ा सा सर्कल है, उसमें आप आईने में पहले देखिएगा आपका फेस कैसा दिखता है, और इस सर्कल में बनाइए और मुझे कमेंट में भी सेंड कीजिए। अब हमें करना है collect picture of a cat, a cow, a dog and a sheep from old books और newspapers and paste them below. Means आपको एक बिल्ली, एक गाय, एक कुत्ता और एक भेड़ का पिक्चर लेना है जो आपको यहाँ पे लगाना है। एक कैट जहाँ पे लिखा है, यहाँ पे आपको बिल्ली की पिक्चर लगानी है, यहाँ पे आपको गाय की, यहाँ पे आपको डॉग की एंड यहाँ पे आपको sheep, S H double E P sheep, sheep means होता है भेड़, तो आपको यहाँ पे भेड़ की पिक्चर लगानी है। आप कहीं से भी ले सकते हैं, जैसे आप दुकान से खरीद सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको अखबार में से करना है और जो आपकी पुरानी किताबें होंगी उनमें से काट कर चिपकाना है। अब आगे देखते हैं। Trace your trace over the dotted line and complete the monkey tail. अब आप ये बंदर की पूंछ को पूरा कीजिए जो अधूरा रह गया है इस पिक्चर में। चलिए हम लोग पूरा, मैं पूरा कर देता हूँ। ये देखिए, हो गया, इस बंदर की पूंछ बन गई। अब यहाँ पे एक सिंग है। Monkey monkey on a tree swing swing swing. अब देखते हैं। The following have lost their babies. The following has lost their babies. Trace along the maze different colours and find them. One has been done for you. Means यहाँ पे जो आपको एनिमल्स शो हो रहे हैं उनके बेबी खो गए हैं इस पज़ल में, तो आपको इस पज़ल में अलग अलग कलर करके उनके बेबी को ढूंढना है। तो चलिए पहले ढूंढते हैं डॉग के बेबी को। तो डॉग का बेबी किधर है? ये है। हम पहले यहाँ से ऐसे करेंगे और ऐसे जाएंगे। ये मिल गया डॉग का बेबी। डॉग डॉग का बेबी मिल गया। अब कैट का ढूंढते हैं। आ गया कैट। अब ढूंढते हैं लॉयन का, डक का। ये डक का तो पास में ही है। लॉयन, लॉयन का बेबी, उसे हम सी यू बी कब कहते हैं, जो हमें मिल चुका है। और फिर कंगारू, कंगारू के बेबी को भी ढूंढ लेते हैं। ये हमें कंगारू का बेबी भी मिल गया। हम बटरफ्लाई, बटरफ्लाई का होता है कार्टी पिलर, इसे भी यहाँ पे हमने ज्वाइंट कर दिया। अब बच गया हमारे पास काऊ। काऊ के बेबी को हम शेल्फ बोलते हैं, तो यहाँ पे हमें शेल्फ भी मिल गई। अब आगे देखते हैं। अब ये चैप्टर ख़त्म हो गया। आप सभी को कॉपी में अपना वर्क पूरा कंप्लीट करना है और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना मत भूलना।